मैं हर साय पैकरा, पीता स्री छत्तर साय पैकरा, ग्राम वब पोश्टो दारी, मैं एक छोटा सा किर्शक हूँ, जो 2007 से अभी तक करते आ रहा हूँ, कि स्टार्ट मैंने तीन एकर से शुरुवात की थी, और आज 40-42 एकर तक मैं खेती करता हूँ, इस बीच में मैंने देखा, शुरुवात में हमको अच्छे पैसे बन जाते थे इससे, लेकिन अब धीरे धीरे समय बित्ता जा रहा है, और हर चीज का कंपिटिशन बढ़ते जा रहा है, इसलिए हमको सई समय पर मतलब किसी भी फसल का वाजिब दाम नहीं मिल पाता है, तो इसके लिए हमें जो है आप सिजन में लगाने की जुरुवत है, आप सिजन में हमने लगाते थे, तो उसमें खंड अत्याधिक पड़ता था, पाला पड़ता है, और अत्याधिक गर्मी से बचने के लिए हमें वली हाउस या नेट हाउस के माधम से ही संभव हो सकता है खेती, लेकिन अभी एक साल से ग्रोवीट कमपणी का ग्रोफ हैवरिक कभर के नाम से एक नेट है, जिसकी सहायता से हम कम से कम लागत में आप सिजन का खेती कर सकते, तो उसे के विशे में हमको जानकारी मिला और मैंने गर्मी की फसल के लिए बारा एकर में ट्राइल के रूप में मैंने ग्रोवीट कमपणी का ग्रोफ फेवरिक कभर हमने लगाया, और हमने देखा पहले फुले में जो करते थे, उसमें 20 से 25 टन की ही उत्पादन आती थी, लेकिन इस वर्ष मैंने देखा उत्पादन जो है 35 टन तक मैंने लिया और इसमें कम से कम 10 टन मा लगे और बचा हुआ, इसलिए सस्ता सूलब के हिसाब से जो किसान पॉली हाउस हो गिरा नहीं लगा सकते हैं और आपसीजन में फसल लगाकर फैदा ले सकते हैं, तो ग्रोवीट कमपणी का ग्रोफ फेवरिक कभर के माध्यम से फसल ले सकते हैं, जैसा कि मैंने ग्रोफ फैवरी कवर के बारे में आमने बताया यह उपर में जो लगा हुआ है इससे जो है टेमपरेशर चार से फांच डिग्री जो है गर्मी में कम होती है और ठंड में जो है टेमपरेशर को बढ़ा देता है जिससे फसलों में होने वाली नुकसान से हम बच और इसके अंदर वाला जो फसले है उनमें जो है हमें 25 परसेंड जादा रेट जाधिक मिलते है जैसे कि इन साल 1000 रुपया आम टमाटर बीखते थे लेकिन इसके अंदर वाला टमाटर बारा सो रुपय बीखता था तो यह अंतर है धन्यवाद मैं हो ग्रोवीट का तिसान